हाय दोस्तों, स्वागत है आपका आपका YouTube channel Upsc Motivation 2.0 में। तो जैसा कि मैंने बोला था कि कल मैं फंडामेंटल राइट्स के ऊपर वीडियो बना कर लेके आऊँगा, तो मैं आज लेके आया हूँ। अब आपको भी ये फ़र्ज़ बनता है कि आप भी मेरा थोड़ा साथ दें, मेरे को सपोर्ट करें, ठीक है। तो इस वीडियो के अंदर हम फुल मतलब कि बिल्कुल डिटेल से फंडामेंटल राइट्स को हम एक्सप्लेन करेंगे, उनको समझेंगे कि कैसे क्या किस अनुच्छेद में क्या है, मतलब कि सारे फंडामेंटल राइट है जो हमारे छः प्रकार के राइट है, उनको हम इस वीडियो के अंदर समझेंगे बिल्कुल फुल एक्सप्लेनेशन के साथ, ठीक है। तो बने रहिए, तो स्टार्ट करते हैं। <clears throat> जैसे कि आपको पता है जो अपना फंडामेंटल राइट्स होते हैं, एक मिनट में इसका कलर चेंज कर लेता हूँ। अपने जो फंडामेंटल राइट्स है वो सिक्स मतलब कि छः पार्ट सॉरी टाइप्स के हैं, ठीक है। तो मैं आपको बता देता हूँ कौन से कौन से है, ये इसमें मैंने लिख रखे हैं। अब पहला है जो समानता का अधिकार, ठीक है, स्वतंत्रता का अधिकार दूसरा है, ये आर्टिकल चौदह से अठारह तक है और ये उन्नीस से बाईस तक, और शोषण के विरुद्ध अधिकार है जो वो तेईस से चौबीस तक है, और जो धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है पच्चीस से अट्ठाईस तक है। तो मैं आपको एक बात बता देता हूँ, जो ये फंडामेंटल राइट है इनका मतलब होता है विशेष अधिकार, यानी कि जो मानव है मनुष्य है भारत के अंदर, भारत के लोगों को, नागरिकों को जो ये अधिकार है, कुछ विशेष अधिकार है जो हम अभी डिस्कस करेंगे। ये छः प्रकार के हैं, पहले सात प्रकार के थे। पहले इसमें एक सातवां था संपत्ति का अधिकार, ठीक है, संपत्ति का अधिकार। तो वो पहले इकतीस आर्टिकल में उसका अंडर में आता था, लेकिन बाद में उसको निकाल कर यानी कि इसमें चौवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर को हुआ था, तो वो यहाँ से निकाल कर <coughs> सॉरी तीन सौ ए में अमेंडमेंट कर दिया गया है। कल मैंने एक क्वेश्चन भी पूछा था कि किस अमेंडमेंट के तहत वो जो संपत्ति का अधिकार निकाल के कहाँ पर रख दिया गया था, ठीक है। तो मैंने अभी वो बता भी दिया है, आप मैच कर लेना, ठीक है, आपका सही है या नहीं। तो हम स्टार्ट करते हैं। ये हमारा पहला अधिकार है, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चौथा मैंने बता दिया है। अब पांचवा, छठा, पांचवा है सांस्कृतिक एवं शिक्षा का अधिकार। अभी हम इनको डिटेल में डिस्कस करेंगे। <coughs> सॉरी, छठा है संवैधानिक उपचारों का अधिकार, जो कि आर्टिकल थर्टी टू में है, ठीक है। अब देख लेते हैं पहला जो अधिकार हमारा समानता का अधिकार, ये फोर्टीन टू एटीन आर्टिकल से तक है, ठीक है। तो हम पहले फोर्टीन यानी चौदहवां अनुच्छेद देखते हैं, उसमें क्या बोला गया है।
तो उसमें बोला गया है, देखते हैं अभी, ठीक है। विधि के समक्ष समानता, विधि का मतलब होता है कानून, कानून, ठीक है, यानी कि कानून के समक्ष यानी नज़रों में समानता यानी बराबर, यानी कि कानून की नज़रों में सब बराबर है। आ, हम कह सकते हैं कि कानून की नज़रों में सब समान है या बराबर है, चाहे वो अमीर हो, ठीक है, चाहे वो गरीब हो, चाहे वो काला हो, चाहे वो मतलब कि धोला जिसने आप कह देगा अपनी लैंग्वेज में बुरा कह देगा, तो कुछ ज़्यादा होते हैं तो यहाँ पे कानून की नज़र में सब बराबर है, चाहे वो कितना भी बड़ा आदमी क्यों ना हो। अगर यहाँ पे नरेंद्र मोदी ने भी कुछ गलत काम किया होगा ना, तो हमारा जो संविधान है वो उसको भी सज़ा देने का प्रावधान है संविधान के अंदर, ठीक है। तो इसीलिए कहते हैं कि विधि के समक्ष समानता यानी सब समान है, चाहे वो छोटा हो चाहे कितना बड़ा आदमी क्यों ना हो, ठीक है। अगला आर्टिकल देखते हैं, आर्टिकल फिफ्टीन यानी कि पंद्रहवां आर्टिकल, जो धर्म होता है, जाति, लिंग, रंग आदि के आधार पर किसी के साथ भेदभाव नहीं किया जाएगा। यानी कि इसमें भी देखो वही बताया गया है, किसी का कोई भी धर्म हो, अपने जो इसमें भारत में बहुत सारे धर्म है, यानी सात छः सात धर्म है, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, बौद्ध, जैन, फारसी, मतलब कि सब अपने भारत में ना <coughs> सिर्फ अपने भारत में ही इतने धर्म पाए जाते हैं। जाति भी बहुत है अपने भारत में, इंडिया में। लिंग भी, जैसे अब तो जो ट्रांसजेंडर है उनको भी समान दर्जा देने लगे हैं, पहले नहीं था, ठीक है, अभी थोड़े दिनों से ही। और रंग काला हो या गोरा भी आपको बता दें, किसी के साथ भी, किसी के साथ भी मतलब कि भेदभाव नहीं किया जाएगा, सब समान है। ओके, अगला आर्टिकल देखते हैं, आर्टिकल सोलह, सरकारी नौकरी में सभी को समान अवसर। यानी आप भी देखते हो <coughs> कोई भी सरकारी जॉब के फॉर्म निकलते हैं तो हम सभी ट्राई करते हैं, यानी कि एक बार सबको अवसर तो ज़रूर मिलेगा। अगर हम उस जॉब के मतलब कि जॉब के लायक है, यानी हमारे अंदर काबिलियत है, तो हमें वो जॉब मिल जाएगी। लेकिन अवसर सबको समान मिलते हैं, उस फॉर्म को कोई भी भर सकता है। थोड़ी सी वो होती है उसमें, क्या कहते हैं, कंडीशंस, उस कंडीशन को जो सेटिस्फाई कर देगा वो उस जॉब के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकता है। और उसके बाद ये नहीं है कि जिसने जॉब के लिए अप्लाई किया है वही उस जॉब को उसको मिल ही जाएगी वो जॉब, ऐसा नहीं है। बस उन हमें समान अवसर मिले ज़रूर है, तो हम कह नहीं सकते कि हमें चांस नहीं मिला, चांस मिल जाता है सभी को, ठीक है। इसमें भी समान वो देखते हैं, नेक्स्ट देखते हैं आर्टिकल, आर्टिकल सेवनटीन, अस्पृश्यता का अंत, यानी कि छुआछूत। पहले आपने पता होगा कि ऊंच नीच ये दो तीन वर्गों में बांटा गया था, ऊंच नीच के वर्ग थे, ठीक है। वो कहते थे ना कि अगर नीच मतलब नीच नीच जात का आदमी ऊंच जात को मतलब टच कर देता है, हाथ लगा देता है, तो वो बोलते थे कि आ, हम क्या कहते हैं उसको आ, कि गंदे हो गया, फिर हमें वो दोबारा नहाते थे। मतलब कि आज के टाइम में वो कुछ नहीं है, आज के टाइम में सब समान है, किसी के साथ ऐसा भेदभाव नहीं किया जाएगा। अगर कोई करता भी है ना तो उसको हम उसके हम सुप्रीम कोर्ट में जाकर उसके खिलाफ उसको मतलब सज़ा दिला सकते हैं, प्रावधान है ऐसा, ठीक है।
आर्टिकल अठारह में देखते हैं, उपाधियों का अंत। जैसे कि डॉक्टर की उपाधि मिल गई, और डॉक्टर की तो नहीं है, जैसे शिक्षा से रिलेटेड डॉक्टर की भी उपाधि होगी, ठीक है, एजुकेशन में हो गया, ये उपाधि तो ख़त्म नहीं हुई, बल्कि जो ये होती है ना, जैसे किसी के नाम का आगे लगा देते थे, जैसे राजा राम मोहन राय, नाम तो उसका छोटा सा होता था लेकिन उपाधि लगा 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 कितना बड़ा नाम कर देते थे। लेकिन अब नहीं वो करेंगे, अब मतलब कि ऐसा कुछ नहीं है बस। हाँ, जो शिक्षा के हो गया, शिक्षा है दो चार, जैसे शिक्षा हो गया, आ, आ, जो ये इसको क्या बोलते हैं, रक्षक या एक मिनट, आर्मी की फील्ड हो गया, मतलब डिफेंस की फील्ड होगी, मतलब कुछ एक में है जिसमें उपाधि मिलती है, ठीक है। जैसे जर्नल की उपाधि होगी तो ये तो किसी जो जर्नल भी बड़ी पोस्ट होती है आर्मी की उसमें, ठीक है, आर्मी की लाइन में, तो हम कह सकते हैं सारी तरह से ख़त्म नहीं हुई, लेकिन जो कुछ फालतू की थी वो ख़त्म कर दी गई है, अब वो अलाउड नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, अगला है स्वतंत्रता का अधिकार, ठीक है। स्वतंत्रता का अधिकार भी बहुत मतलब कि ये nineteen two twenty two article तक है, तो पहले नाइनटीन आर्टिकल देखते हैं इसके अंदर क्या कहा गया है। तो अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता जो नाइन अनुच्छेद उन्नीस है उसके ना छः पार्ट्स में डिवाइड है वो, ठीक है। तो हम देख लेते हैं एक एक करके, छः पार्ट्स में डिवाइड है ना, तो उसको हम एक बार देख लेते हैं। ओके, ए पार्ट में क्या बोला गया है, बोलने की स्वतंत्रता, यानी कि हम बोल सकते हैं, अपनी बात को रख सकते हैं। जैसे कि मतलब कि आ, सरकार ने कुछ भी कहा तो हम उसके खिलाफ भी बोल सकते हैं, मतलब खिलाफ खिलाफ भी ऐसे शांतिपूर्वक ढंग से, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं, बोलने का में अधिकार है। संघ बनाने की स्वतंत्रता, जैसे कि अभी ये कृषि कानून आए थे तो इसमें जो हमारे किसान थे उन्होंने संघ बनाया था बहुत बड़ी संख्या में, कम से कम तीस तीस चालीस लाख के अप्रोक्स वो दिल्ली पे धरने पे बैठे थे, लेकिन वो शांतिपूर्वक धरना था, ठीक है। तो हम कह सकते हैं संघ बना सकते हैं शांतिपूर्वक, ठीक है। तो हमें इससे कोई नहीं रोकेगा। अगर हम हथियार मतलब कि ज़्यादा हथियार लेके जाएंगे <laughs> फिर वहाँ पे संघ में लड़ाई वगैरह करेंगे तो वो हम नहीं कर सकते, उसके बाद फिर हमें सज़ा मिल सकती है। अगर हम शांतिपूर्वक ढंग से अपना आंदोलन करें तो हमें कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। ये भी हमें अधिकार है। सभा या समूह बनाने का, ये भी शांतिपूर्वक है, ठीक है। डी में देखते हैं भारत में कहीं भी मतलब कि हम कहीं भी आ जा सकते हैं, ठीक है। पहले मतलब कि पूरे जो भारत अपना, इसमें हम कहीं भी घूम सकते हैं, ठीक है। थोड़ा सा गलत, एक मिनट, जो ये अपना इंडिया है, इंडिया में हम कहीं भी घूम सकते हैं, ठीक है। थोड़ा सा ठीक ही बन गया, मतलब कि काम थोड़ा सा, मतलब कि हम जम्मू कश्मीर में भी, केरल में भी, इधर गुजरात हो गया, मतलब कि पूरे इंडिया में हम कहीं भी घूम सकते हैं, हमें कोई रोक टोक नहीं सकता, ठीक है।
अगला देखते हैं ई पार्ट में क्या बोला गया, भारत में किसी भी क्षेत्र में रहने की स्वतंत्रता, यानी कि आ, कुछ मतलब कि पाँच, पाँच अगस्त 2019 के बाद अब हम मतलब कि जम्मू और कश्मीर में भी जगह लेकर रह सका है, ठीक है, मतलब वहाँ पे भी रह सकते हैं। पहले ये प्रावधान नहीं था, पहले जो जम्मू कश्मीर था हम उसमें जाकर घूम तो सकते थे लेकिन उसमें जाकर मतलब रह नहीं सकते थे, वहाँ पे जगह नहीं ले सकते थे, ज़मीन नहीं ले सकते। लेकिन अब और जो मैंने बताया पाँच अगस्त 2019 के बाद सब लाजमी मतलब कि अब हम वहाँ आ जा सकते हैं, ज़मीन भी खरीद सकते हैं, वहाँ पे जाकर रह भी सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं एफ में क्या बोला गया, अब भारत में कहीं भी कोई भी रोजगार करने की स्वतंत्रता, ये भी कुछ ऐसा ही है कि हम पूरे भारत में कहीं भी जाकर व्यापार कर सकते हैं, रोजगार कर सकते हैं, ठीक है। पहले जम्मू कश्मीर में नहीं कर सकते थे, लेकिन अब वहाँ भी जाकर हम ज़मीन लेकर वहाँ पे अपना कारोबार कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं आर्टिकल ट्वेंटी में क्या कहा गया है, जो अपराधी होता है अपराधी को तीन तरह के संरक्षण यानी बचाव बचाव दिए गए हैं, ठीक है। बचाव, एक मिनट यार, तीन तरह के बचाव दिए गया है, देखते हैं कौन से कौन से है। उसी कानून के आधार पर सजा दी जाएगी जिस वक्त उसने अपराध किया होगा, ठीक है। यानी कि मेरे कहने का मतलब ये है कि जैसे कि अब मैंने, मैं अपने ऊपर ले लेता हूँ एग्जाम्पल, मैंने कुछ कोई अपराध कर दिया, ठीक है, तो मुझे <coughs> सॉरी सज़ा जो आज के टाइम का कानून है ना, आज के टाइम का जो कानून है उसके तहत ही मुझे मतलब कि सज़ा मिल सकती है। अगर मान लीजिए दो साल बाद वो कानून चेंज हो गया, लेकिन अपराध मैंने दो साल पहले किया था, तो मुझे दो साल पहले वाले कानून के तहत ही सज़ा मिलेगी, ना कि दो साल बाद के, ठीक है। तो ये बताना चाह रहा है। नेक्स्ट देखते हैं, उसे खुद के विरुद्ध गवाही देने के लिए मजबूर नहीं किया जाएगा। यानी कि जैसे मैं अपने ऊपर ले लेता हूँ कि मेरे को कोई जो भी कोई भी पुलिस अफसर है ये नहीं बोल सकता कि तू कोर्ट में जा और अपने खिलाफ गवाही दे, ठीक है। नेक्स्ट कि एक अपराधी के लिए उसे एक ही बार सज़ा दी जाएगी, यानी कि जैसे मैंने कोई अपराध किया है एक बार, तो मुझे उसके लिए एक ही बार सज़ा दी जाएगी, ये नहीं है कि बार बार सज़ा दी जाए। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप मेरे से पूछ सक, पूछ सकते हैं, सॉरी आप मेरे से पर्सनली भी बात कर सकते हैं। मैं अपना नंबर बता देता हूँ, मेरा नंबर है ये व्हाट्सएप नंबर, आप मेरे से व्हाट्सएप पे भी कांटेक्ट कर सकते हैं अगर आपको कोई परेशानी हो, ठीक है। और अगर आप इस चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, अब बहुत मेहनत लगती है आपके लिए वीडियो बनाने में, ठीक है। प्लीज़ थोड़ा सपोर्ट्स करना, सॉरी सपोर्ट करना यार, मेरे से फर्स्ट टाइम वीडियोस बना रहा हूँ ना, तो थोड़ा बोलने में प्रॉब्लम हो रही है। अरे यार सब कुछ। अगला देखते हैं, सॉरी छोड़ उन बातों को, अगला देखते हैं। आर्टिकल ट्वेंटी वन में क्या है, जीवन का अधिकार यानी राइट टू लाइफ। मैंने कल भी आपको बताया था, right sorry right to life.
तो जो राइट टू लाइफ के अंदर ना कुछ पार्ट्स आते हैं, जैसे कि हम आ, मैं आपको समझाता हूँ, ये अच्छी तरह से एक्सप्लेन करूँगा इसको, टेंशन ना लियो। जैसे स्वच्छ पर्यावरण है तो इसका इससे क्या संबंध है मैं अभी बताता हूँ। अगर मान लीजिए हमारे आसपास <coughs> सॉरी आसपास का पर्यावरण बहुत ही बहुत ही ज़्यादा गंदा है, जिसमें हम सांस भी नहीं ले सकते चांद आराम से, तो आप ही बताइए कि वहाँ पे आप जीवित रह सकते हो? नहीं रह सकते ना। तो सरकार का मतलब कि ये ड्यूटी है कि ड्यूटी तो हमारी भी, लेकिन सरकार की ड्यूटी है कि उस पर्यावरण को साफ रखे ताकि हम वहाँ पे अच्छी तरह से रह सके, जी सके। अगर वहाँ का पर्यावरण अच्छा नहीं होगा तो हम वहाँ कैसे जी सकते हैं? ऐसे ही इसके ऊपर है, अगर वहाँ पे स्वच्छ पानी नहीं होगा उस एरिया में, किसी एरिया में, तो हम उस पानी को पीकर मर जाएंगे, तो हम कैसे जीवित रह सकते हैं? तो ये भी इम्पोर्टेंट है, यानी ये भी राइट टू लाइफ के अंडर में आता है, ठीक है। स्वच्छ हवा, अगर वहाँ की हवा पोल्यूटेड यानी प्रदूषित होगी तो वो भी हमें जानलेवा, हम मर जाएंगे उससे, तो इसीलिए ये भी राइट टू लाइफ के अंडर में आता है। स्वच्छ भोजन, अगर हम अच्छा खाना नहीं खाएंगे, अगर अच्छा खाना प्रोवाइड नहीं हो रहा हमें <coughs> तो जाहिर सी बात है फिर भी हम मर जाएंगे। तो ये कई पार्ट्स, मतलब कि थोड़े से पार्ट्स हैं, ये राइट टू लाइफ के अंदर ही आते हैं। और राइट टू प्राइवेसी, इसका भी एक न्यारा फंडा है, वो भी समझा देता हूँ। जो राइट टू प्राइवेसी है ये दो हज़ार सत्रह सत्रह में जो एक था केस था, K S Puttaswamy case, K S Puttaswamy, K S Puttaswamy case था। इसके अंदर बोला गया था कि जो मनुष्य है यानी अपने जो भारत के लोग हैं उनको अधिकार है, मतलब कि राइट टू प्राइवेसी, यानी अपने हम हम अपनी लाइफ को मतलब कैसे भी जिए, कोई हमें हमारी लाइफ में दखल अंदाज नहीं करेगा। हम किसी तरह से भी, किसी तरीके से भी अपनी लाइफ को स्पेंड करें, हमारी जो आंतरिक मतलब की बातें हैं वो हम अपने प्राइवेट रख सकते हैं, हमारी ये हमारा अधिकार है, ठीक है। तो ये प्राइवेसी का फंडा आपको बता दिया कि किस केस के तहत है। दो हज़ार सत्रह को के एस पुट्टे स्वामी, के एस पुट्टास्वामी के उसके बाद ये जो राइट टू प्राइवेसी है ये अपने संविधान का भाग बना था, ठीक है। नेक्स्ट को नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है आर्टिकल ट्वेंटी ए का पार्ट, ये भी सॉरी यहाँ पे बड़ा ही आएगा कैपिटल ए, क्योंकि मैंने आपको कल बताया था जो कैपिटल ए का मतलब होता है वो अमेंडमेंट करके लाया हुआ है। तो इसमें क्या अमेंडमेंट कर रखा है कि छः से चौदह साल के बच्चों को निःशुल्क यानी फ्री में शिक्षा दी जाएगी। कल भी बताया था मैंने और पॉलिटिकल वाली सेकंड पार्ट की वीडियो में, ठीक है। और कि छियासीवां संविधान संशोधन हुआ था दो हज़ार दो में, तो इसमें बोला गया था कि जो छः से चौदह वर्ष के बच्चे हैं, छः से चौदह वर्ष के बच्चों को फ्री में शिक्षा दी जाएगी एवरी गवर्नमेंट स्कूल में, ठीक है। ये अगर किसी के पेरेंट्स, मतलब कि मैं वैसे बोलना नहीं चाहूँगा लेकिन बता देता हूँ, अगर किसी के पेरेंट्स ये छः से चार चौदह साल के बच्चे को शिक्षा देने से मना करते हैं या फिर उनको नहीं नहीं दे, देना चाहते, लेकिन बच्चा चाहता है पढ़ना, तो फिर भी वो पढ़ सकता है, अपनी माता पिता के खिलाफ भी कोर्ट में जा सकता है, ठीक है। आप गलत मत लेना, मैं बस बस समझाना चाह रहा हूँ कि हम ऐसे भी कर सकते हैं, लेकिन करना नहीं चाहिए वैसे, ठीक है, क्योंकि मम्मी पापा है, अपने माँ बाप है, आ, हमारे भले के लिए ही काम करते हैं, ठीक है, वो कभी हमारा बुरा नहीं चाहेंगे। नेक्स्ट देखते हैं आर्टिकल ट्वेंटी टू, किसी व्यक्ति की गिरफ्तारी, वो <laughs> वो गिरफ्तारी के समय तीन संरक्षण, यानी कोई व्यक्ति जब गिरफ्तार होता है तो उसके पास भी तीन संरक्षण यानी बचाव के रास्ते होते हैं, ठीक है, वो मैं बता देता हूँ कौन से कौन से है। कारण पूछने का अधिकार, यानी कि हम पूछ सकते हैं पुलिस वाले से कि हमें क्यों गिरफ्तार किया जा रहा है। चौबीस घंटे के अंदर अपराधी को निजी न्यायालय में पेश करना, यानी कि जो हमारे आसपास का कोई भी न्यायालय होगा चौबीस घंटे के अंदर उसके अंदर पेश करना है, बस जो आने जाने का समय उसको काट दिया जाएगा, ठीक है, यानी उसका समय नहीं जोड़ा जाएगा। <coughs> अगर चौबीस घंटे के अंदर कोर्ट में पेश नहीं किया गया तो पुलिस वाले को हमें छोड़ना ही पड़ेगा इन एनी कॉस्ट, ठीक है। मैं अगर कोई कुछ गलत बोल रहा हूँ, मतलब कि मेरे से कुछ गलती हो तो मेरे को बता देना ताकि मैं आने वाली वीडियो में उसको चेंज कर सकूँ, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, अब मन पसंदीदा वकील चुनने का अधिकार, यानी कि हम अपना बचाव में अपना वकील चुन सकते हैं, ठीक है, ये हमारा अधिकार है। नेक्स्ट देखते हैं शोषण, नेक्स्ट तीसरा अधिकार चल गया ये, ठीक है। पहला था सम, समानता का अधिकार, यार ये पेन नहीं चल रहा, समानता, दूसरा था स्वतंत्रता, गाइस ये पेन नहीं चल, ठीक है। तीसरा भी ये शोषण के विरुद्ध अधिकार है, ठीक है, ये भी पढ़ लेते हैं हम। ये तेईस से चौबीस आर्टिकल के अंदर है, ये इसी पेज पे कवर हो जाएंगे। देखते हैं आर्टिकल ट्वेंटी थ्री, मानव व्यापार, बाल श्रम, यानी कि देखो जबरन मजदूरी नहीं करवा सकते, बंधुआ मजदूरी नहीं करवा सकते, यानी कि देखा आपने गांव में देखा होगा कि जो ज़्यादातर तो जो बिहार के या यूपी के जो गरीब लोग होते हैं दूसरे राज्य में जाकर काम करते हैं, तो जो दूसरे राज्य में जाते हैं <coughs> सॉरी, जो वहाँ के जो बड़े बड़े किसान हैं या हम ज़मींदार बोल सकते हैं, वो उनके वहाँ जाके काम करते हैं। तो वो होते हैं ना पूरे साल में, मतलब कि उनको वेतन तो देते हैं लेकिन पूरे साल उनको अपने यहाँ पे काम करने के लिए रख लेते हैं। अब पूरे साल में वो कभी भी आठ घंटे, मतलब कि वैसे तो होता है आठ घंटे काम करना, लेकिन वो अपने पास रखने के बाद वो आपको पता है किसी टाइम भी उसको बोल दे, बोल सकता है कि ये काम कर वो काम कर, यानी कि मतलब कि ज़्यादा हद से ज़्यादा वो कर देते हैं, वो ज़्यादा मतलब कि अपना अपना प्रॉफिट देखते हैं, नू नहीं देखते कि अगला बंदा भी गरीब है मजबूरी में काम कर रहा है, लेकिन ये वो नहीं सोचेंगे क्योंकि वो बड़े आदमी हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, चौबीसवां, चौदह वर्ष से कम उम्र के बच्चों को कारखाने में काम करने से रोक लगाया गया। यानी कि आपने कई बार कई बार क्या हर जगह देखा होगा, जितनी भी फैक्ट्री होती है उनके बाहर लगा रहता है कि चौदह साल के कम बच्चों की अंदर आना मना है। तो वो इसी <laughs> सॉरी वो इसीलिए रोका गया है क्योंकि इसके लिए सख्त कार्रवाई की जाती है। अगर कोई चौदह साल से कम उम्र का बच्चा कारखाने या फैक्ट्री में काम करता है तो जो वहाँ का मालिक होता है ना, तो अगर वो कोई फंस गया, मतलब कि काम करता हुआ कोई फंस गया पुलिस को, तो वो दंड देने के मतलब कि उसको जब तक वो अठारह साल का नहीं हो जाता तो उसको ना उसी की देखभाल करनी होती है, उस बच्चे को पढ़ाना होता है, उसी के ऊपर सारा काम आ जाता है जो वहाँ का मालिक होता है फैक्ट्री का। तो इसीलिए आपने देखा भी होगा हर फैक्ट्री और हर कारखाने के बाहर बोर्ड लगा रहता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कुछ बातें जो मैं लिख नहीं पाता, आप सुन लिया करो, सुन से फिर आप कॉपी पेन लेके बैठोगे तो वहाँ पे लिख लेना। बिल्कुल ही ईजी लैंग्वेज में समझा रहा हूँ यार मैं, जितना हो सके उससे भी मतलब कि बहुत ही ईजी सिंपल लैंग्वेज में मैंने टाइप किया हुआ है, बहुत ज़्यादा जितना हो सके उतना मैंने किया। अब अब थोड़ा आपको भी सपोर्ट्स कर सॉरी सपोर्ट करना है मेरा, प्लीज़। नेक्स्ट देखते हैं। चौथा जो भाग है फंडामेंटल राइट्स का, वो है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। ये पच्चीस से अट्ठाईस तक आर्टिकल के अंदर में आते हैं। देखो आर्टिकल ट्वेंटी फाइव देखते हैं। किसी भी धर्म को अपनाने का व उसका प्रचार करने का अधिकार, यानी कि देख, देखो जो आर्टिकल ट्वेंटी फाइव बोलता है उसके अंदर बोला है कि हम किसी भी धर्म को अपना सकते हैं। यानी कि हमारे जो भारत में बहुत सारे धर्म है, आपको पता भी होगा, मैंने भी बताया था, सात से भी ज़्यादा धर्म है, लेकिन जो मेन मेन से मैंने सात आपको गिनवाए थे, ठीक है। तो हम ना किसी भी धर्म को अपना सकते हैं। अगर हम हिंदू है ना तो हम मुसलमान धर्म को भी यानी मुस्लिम धर्म को भी अपना सकते हैं, ठीक है। हमारी ये जो ये हमारा संविधान इसकी मंजूरी देता है, ठीक है। और हम जो सा धर्म अपनाएँगे उसका हम प्रचार भी कर सकते हैं, यानी कि उसको फैला भी सकते हैं, ज़्यादातर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक उसका प्रचार प्रसार कर सकते हैं, ठीक है। ये हमारे पास राइट है। नेक्स्ट देखते हैं। आर्टिकल ट्वेंटी सिक्स में किसी भी धर्म का मंदिर बनवाने का, या मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा कुछ भी, यानी कि यार आपको पता ही है अपने अपने धर्म में क्या क्या बोलते हैं, ठीक है। जैसे हिंदू में मंदिर बोलते हैं तो मुस्लिम मुस्लिम धर्म में मस्जिद बोलते हैं, सिख में गुरुद्वारा या मतलब कि कुछ भी, हर धर्म में अपने अपने मंदिरों को है तो एक ही यार, भगवान एक या बस लोग है क्योंकि सब अलग अलग मानते हैं, ठीक है। मैं बताना चाहता हूँ कि हम मतलब कि किसी भी धर्म का मंदिर बनवा सकते हैं, अपना गुरुद्वारा बनवा सकते हैं, मस्जिद बनवा सकते हैं, चर्च बनवा सकते हैं, सरकार मना नहीं कर सकती, ठीक है। हमारे पास अधिकार है ये।
नेक्स्ट देखते हैं ट्वेंटी सेवन आर्टिकल में क्या कहा गया है, धार्मिक धार्मिक कार्यों में किया गया खर्चा या कोई भी, मतलब कि हम जो हमने मंदिर बनवाया है उस पर जितना पैसा लगा है, जितना भी पैसा, तो हम उसका टैक्स होता है ना जो जो हम सरकार मतलब कि देते हैं, लेकिन जब हम मंदिर बनवाएंगे ना तो उसका टैक्स हम हमें नहीं देना पड़ेगा। सरकार की तरफ से हमें छूट मिलती है कि हम जब भी मंदिर बनवाए या कुछ भी कार्य करें मंदिर के लिए, मतलब कि धर्म के लिए कुछ भी कार्य करें तो उसमें टैक्स की छूट होती है, ठीक है। और नेक्स्ट देखते हैं ट्वेंटी एट में, किसी भी धर्म धार्मिक विद्यालय में धार्मिक शिक्षा प्रदान करने का अधिकार, यानी कि देखो आपने देखा भी होगा, जैसे कि अब हम ले लेते हैं, जैसे चर्च होगा, आपने देखा होगा जो ईसाई लोग होते हैं उनका स्कूल है, जैसे यहाँ पे हरियाणा में भी है एक स्कूल है सेंट मैरी पानीपत में, तो एक स्कूल है सेंट मैरी, तो उसमें मैं आपको सिर्फ एग्जांपल दे रहा हूँ कि जो उसमें ना जैसे वो धार्मिक स्कूल है तो वो ना अपने धर्म का उस स्कूल के अंदर प्रचार कर सकता है, ठीक है, कोई रोक टोक नहीं है। लेकिन अगर लेकिन अगर हम गवर्नमेंट स्कूल है, कोई भी गवर्नमेंट स्कूल है, तो उसमें अगर हम धर्म का प्रचार प्रचार नहीं कर सकते, ठीक है, ये गैरकानूनी नहीं है, लेकिन ये गैरकानूनी है, ठीक है, आप इसमें डिफरेंस समझ लेना। ये द, क्योंकि वो धार्मिक विद्यालय है, लेकिन वो जो वो होता है सामाजिक विद्यालय है, मतलब कि वो पूरे समाज के भले के लिए, ये सिर्फ धर्म धार्मिक मतलब कि किसी प्रसिद्ध धर्म नहीं बनवाया है स्कूल है, ठीक है, मैं ये बताना चाहता हूँ। नेक्स्ट देखते हैं, अगला अधिकार हमारा फिफ्थ अधिकार है सांस्कृतिक एवं शिक्षा संबंधित अधिकार, जो कि उनतीस और तीस आर्टिकल के अंडर में आता है। और ये फॉर ओनली फॉर माइनॉरिटी यानी अल्पसंख्यकों के लिए ये आर्टिकल्स यानी ये छूट मिलती है। आप सॉरी क्वेश्चन में एक सॉरी सॉरी क्या बोल रहा हूँ मैं, पेपर में क्वेश्चन आता है कि अल्पसंख्यकों मतलब जो फंडामेंटल राइट होते हैं अल्पसंख्यकों के लिए कहाँ पर जगह है, उसमें कौन से आर्टिकल में अल्पसंख्यकों का वर्णन किया गया है। तो आप आँख मीच के लिख देना कि संविधान के पांचवें भाग में उनतीस से तीस आर्टिकल के अंदर माइनॉरिटी का वर्णन किया गया है, यानी जिक्र किया गया है। तो उनतीस आर्टिकल में देखते हैं क्या कहा गया है। अल्पसंख्यकों के हितों का संरक्षण <coughs> यानी उनके हितों की रक्षा करती है करता है संविधान अल्पसंख्यकों का, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं अल्पसंख्यकों को शिक्षा का संरक्षण, यानी कि कोई अलग अल्पसंख्यक वर्ग है तो वो ना कहीं भी जाके शिक्षा ले सकता है, ठीक है, उसको मतलब कुछ छूट भी देते हैं। जैसे मैं अब आपको बताऊं, जो एस सी एस टी के लिए है सरकार की तरफ से वो रिजर्वेशन दिया गया है, जैसे शिक्षा के मामले में दिया गया है, हर एक चीज़ में <coughs> व्यापार मतलब कि रोज़गार में, गवर्नमेंट जॉब में, मतलब कि अलग अल्पसंख्यकों को यानी S C S T O B C, ठीक है, इनको कुछ ना कुछ रिजर्वेशन दिया गया है, तो वो इन्हीं के अंदर वो उन्हीं चीज़ का वर्णन किया गया है, ठीक है। अब आप समझ गए होंगे जो मैंने अभी आपको बताया है। जो हमारी स्कॉलरशिप आती है टेंथ ट्वेल्थ करने के बाद बीए में जो S C S T O B C होते हैं उनकी स्कॉलरशिप आती है, तो वो इसीलिए आती है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, देखो अब मैं बताता हूँ कि हमने अभी तक जितने आर्टिकल पढ़े यानी जितने भाग पढ़े हैं, पाँच भाग पढ़ लिए, तो अगर पाँचों भाग में जितने हमारे अधिकार है उनको अगर कोई छीनेगा तो हम आर्टिकल थर्टी टू के तहत सुप्रीम कोर्ट में जाकर बोल सकते हैं कि हमारे अधिकार हमें मिल नहीं रहे, कृपया करके हमारे अधिकार हमें दिलाए। ठीक है, वो यही इसमें बोला गया है कि ऊपर दिए गए मौलिक अधिकारों को अगर हमसे कोई छीनता है, मतलब हमें नहीं देता, तो हम सुप्रीम कोर्ट में जाकर अपील कर सकते हैं। हम अपील करते हैं हम रिट के द्वारा, ठीक है, रिट के द्वारा अपील कर सकते हैं, या समझ गए आप। नेक्स्ट देखते हैं। <clears throat> ये रिट अभी मैं बताऊंगा, डिस्कस करूंगा कि ये रिट कितने रिट है, कैसे कैसे इनको मतलब कि इन रिटों में क्या क्या है, अभी मैं अभी अगले उसमें स्लाइड में डिस्कस करूंगा, ठीक है, ध्यान से देखते रहिए। जो रिट होती है पांच तरह की होती है, ये याद रखना। जो रिट होती है वो पांच तरह की होती है। पहली होती है बंदी प्रतिष्करण, अभी इनको डिस्कस करूंगा खोलकर। बंदी प्रतिष्करण, परमादेश लेख, प्रतिच्छेद लेख, उत्प्रेक्षण लेख, अधिकार परीक्षा लेख, ठीक है। अभी आपको एक चित्र बता देता हूँ, जो हम जैसे आर्टिकल थर्टी टू के तहत ये रिट को लगा सकते हैं ना सुप्रीम कोर्ट में, तो हम हाई कोर्ट में भी इन अपील इन रिटों को अपील कर सकते हैं। तो हम आर्टिकल ट्वेंटी टू ट्वेंटी सिक्स के तहत ये पांच रिट हाई कोर्ट में अपील कर सकते हैं इन कोर्ट मतलब कि इन रिटों के द्वारा, ठीक है। अब इनको देख लेते हैं कि कैसे कैसे ये रिट है, इनमें क्या क्या वर्णन दिया गया है। अभी हम इनको डिटेल से पढ़ेंगे। जो बंदी प्रतिष्करण होता है, एक मिनट में पेन का कलर चेंज कर लेता हूँ, वाइट नहीं, वाइट नहीं, ग्रीन, ग्रीन ठीक है, ठीक है। <coughs> बंदी प्रतिष्करण में देख लेते हैं, यानी जब हम किसी अपराधी को पकड़ते हैं तो उसे 24 घंटे के अंदर कोर्ट में पेश करना ज़रूरी है, नहीं तो उसे बाइज्जत बरी करना हो या कर दिया जाएगा, ठीक है। यानी कि मैं ये कहना चाहता हूँ, अगर हमें मतलब कि हमें नहीं, मैं अपने ऊपर ही ले लेता हूँ यार, कहीं फिर आपको नाराज़ हो जाओ। अब जैसे अगर मेरे को पुलिस ने पकड़ लिया तो मेरे पास ये अधिकार है कि अगर मैं सीधा बोल सकता हूँ कि अगर मेरे को चौबीस घंटे के अंदर कोर्ट में नहीं ले जाया गया ना, तो मैं वहाँ मेरे को वो बरी कर देंगे, जैसे मेरे को लेके गए थे वैसे मेरे को छोड़ के जाएंगे, ठीक है। ये हमारे पास अधिकार होता है। नेक्स्ट देखते हैं परमादेश। परमादेश में का मतलब क्या होता है, अगर कोई सरकार व्यक्ति अपने कार्य को सही ढंग से ना कर रही हो, सॉरी, अगर कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय होता है ना, वो अपना कार्य ढंग से ना कर रहा हो, तो सुप्रीम कोर्ट होता है जो सुप्रीम कोर्ट आ, उसे उसे मतलब इस रिट के द्वारा आदेश दे सकता है कि वह अपना कार्य अच्छे ढंग से करे। यानी कि कोई गवर्नमेंट एम्प्लॉय यानी कोई सरकारी टीचर है या कोई मान लो बड़ा बड़ा एम्प्लॉय है, कोई भी मतलब सरकारी है, सरकारी पद पर है, तो जो सुप्रीम कोर्ट है ना उसको बोल सकता है अगर वो ढंग से कार्य ना करे कि अपने कार्य पर फोकस करो, आप अपने कार्य को ढंग से नहीं कर रहे हैं, अगर आप अपने कार्य को ढंग से नहीं करोगे तो आपको यहाँ से मतलब कि इस जो पोस्ट होती है यहाँ से आपको जाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये इस रिट के अंदर कहा गया है। नेक्स्ट रिट देखते हैं, प्रतिच्छेद। प्रतिच्छेद का मतलब देखते हैं। अगर हाई कोर्ट अपने क्षेत्र से बाहर बाहर वाले कार्य, मतलब कि मैं आपको सीधा सीधा बताता हूँ कि अगर जो हाई कोर्ट होता है ना, हाई कोर्ट ले लो या ले लो जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट होते हैं, ठीक है, अगर ये मतलब कि अपने विषय, इनके कुछ विषय होते हैं, यानी कि आपको सिर्फ इन इन विषयों पर कार्य करने हैं, अगर वो इन विषय पर कार्य ना करे, फालतू में मतलब कि बाहर कोई और अपने विषय से बाहर जाकर कार्य करे, तो जो हाई कोर्ट को सुप्रीम कोर्ट और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट को हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट दोनों बोल सकते हैं कि अपने मतलब कि अपने विषय के मतलब कि अपने कह देते हैं ना कि अपने औकात में रहकर काम करे, तो ये सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट को बोल सकता है। यही मैंने यहाँ पे टाइप कर रखा है, तो आप देख भी सकते हो कि अगर एक मिनट, कि अगर हाई अपने जो अपने क्षेत्र से बाहर वाले कार्य करे तो सुप्रीम कोर्ट उसे ऐसा करने से रोकता है और कहता है कि यह कार्य तुम्हारे अंडर में नहीं आता, इसलिए इसमें इंटरफेयर या दखलंदाजी करने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। मैंने भी यही समझाया था। नेक्स्ट देखते हैं, उत्प्रेक्षण लेख। यह लेख उच्चतम न्यायालय यानी उच्चतम न्यायालय सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट वह उच्च न्यायालय यानी हाई कोर्ट, हाई कोर्ट द्वारा अधीनस्थ न्यायालय डिस्ट्रिक्ट के जो कोर्ट होते हैं न्यायालय को भेजा जाता है। यानी कि सुप्रीम कोर्ट तो हाई कोर्ट को भेज सकता है और जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट को ना हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट दोनों भेज सकते हैं। इसमें सुप्रीम कोर्ट द्वारा या हाई कोर्ट द्वारा पेंडिंग केसों को अपने पास मंगवा सकता है। यानी कि देख मैं बताता हूँ, जो जैसे कि कुछ केस पड़े हैं हाई कोर्ट के पास पेंडिंग, तो सुप्रीम कोर्ट उसे हाई कोर्ट से बोलेगा कि जो तेरे पास पेंडिंग केस पड़े हैं वो मेरे को भेज दो, मैं सोल्व कर दूँगा उनको। तो ऐसे ही जो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट है ना, अपने छोटे जो डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट कोर्ट होते हैं उनसे भी ये बात बोल सकता है कि जो तुम्हारे पास पेंडिंग केस पड़े हैं वो अपने पास मंगवा सकते हैं, उन पर कार्य कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, अधिकारों अधिकारों ये गलत लिख रखा है मैंने यहाँ पे, वो उपेक्षा नहीं आएगा, यहाँ पे अधिकार परीक्षा है, एक मिनट, पर अच्छा अच्छा ठीक है, ये है अधिकारी परीक्षा लेख। इस रिट के द्वारा सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट देखता है कि जो सरकारी कर्मचारी गवर्नमेंट एम्प्लॉय है जिस पद पर है वह उस पद के योग्य है या नहीं है। ठीक है, तो आप समझ गए होंगे इस पॉइंट को। अब लास्ट पॉइंट आया इस क्लास का, वो हम डिस्कस कर लेते हैं। जो आर्टिकल थर्टी टू है ना, जो भी मैंने बताया था संवैधानिक उपचारों का अधिकार, उसको ना बी आर अंबेडकर ने संविधान की आत्मा कहा गया है। तो ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन में पूछ सकते हैं कि बी आर अंबेडकर ने संविधान की आत्मा किसे कहा गया है, तो आर्टिकल थर्टी टू संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो ये वीडियो यहीं तक थी, मतलब कि इसमें मैंने फंडामेंटल राइट्स को डिस्कस कर दिया है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ जो चैनल को लाइक कर देना और शेयर कर देना इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा, और कमेंट करके बताना कि अगर मैंने कुछ गलत बोला, मतलब कि कुछ गलत पढ़ाया हो, कहीं पे कुछ मिस बिहेव कुछ भी किया हो, तो आप मेरे को कमेंट में बता सकते हैं, तो मैं उसको नेक्स्ट बार नेक्स्ट वीडियो में चेंज करने की पूरी कोशिश करूँगा। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना प्लीज़, और बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल जाए। धन्यवाद।